तो हेलो फ्रेंग तो आज की सुर्ण हम बात करने वाले end screen के बारे में end eye button के बारे में यानि आप जैसे नया वीडियो अपलोट करते हो तो नया वीडियो में जितना व्यूज आता हो अगर पुराना वीडियो में आपको उतना व्यूज नहीं है यदि आप चैनल पर चैनल को कर देना सब्सक्राइब तो चलिए फिर आज के इस वीडियो को सुरू करते हैं end screen कैसे लगाते हैं तो guys end screen लागाने के लिए सबसे पहले आप Chrome open करना पड़ेगा जो bench mode करना है उसे ड़ा ऑपना चैनल यानी YouTube में आप यूटूब में जाने पर करना है उसके पद लोगों को क्लिक करना है कुछ इस थरा सी चैनल पर चैनल पर आपको कोस्टमाई चैनल पर चले जाना है पर दोस्तों यहाँ पर देख़ो तो बहुंस वारा वीडियो आचुके है तो जीस वीडियो में आपका end screen का option आ गया है, end screen को click करना है, उसके बाद आप चाहो, तो एक channel का, या नि अपना channel जो है, उसे भी promote करना चाहते हो, तो उसका भी selection कर सकते हो, बट आपको double video डालना है, double video भी डाल सकते हो, four video डालना है, four video भी डाल सकते हो, या फिर single video है, channel रहेगा, लदी डाल सकते हो, तो कुछ इस तरह से हम डबल वीडियो पे प्लीक करने तो क्लीक करने तो इसके बाद आपना चैनल जो में चैनल का वीडियो है या फुराना वीडियो आपना प्लीक करते हैं यहाँ पर प्राना वीडियो सेलेक्ट करते हैं, यहाँ पर प्लिक करेंगे हमारा जो एंड इस्क्रीन लग जाएगा, उसके अब अपर आई बटन दिया है, यानि आई बटन क्रियेटर कर गया, तो उसके बाद यहाँ से आप आई बटन लगा सकतो है, विल्कुल असानी से, तो आई वोप आप लोग को समाझ में आ गया होगा कि आई बटन एंड एंड इस्क्रीन कैसे लगाते समाझ में आ गया हो तो फ्लीज वीडियो को लाइक करना एंड चानल पर चानल को करना सब्सक्राइब